स्टूडेंट्स, तो अब हम इफ़ेक्ट्स ऑफ Force के बारे में जानेंगे। क्या है effects of Force, what can Force do, आखिर Force करता क्या है। Number one, Force can make a stationary object move, यानी Force के द्वारा हम किसी रुकी हुई चीज़ को चला सकते हैं। और can change its position of rest, और हम उसकी पोजीशन को बदल सकते हैं, उसे हम रेस्ट में ला सकते हैं। Number two, Force can change the speed of moving object. Force के द्वारा हम किसी चलती हुई चीज़ की स्पीड में बदलाव ला सकते हैं। Number three, Force can change the direction of motion of a moving object, यानी Force पर के द्वारा हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन को भी चेंज कर सकते हैं। Number four, Force can change the size और shape of an object. Force के द्वारा हम किसी ऑब्जेक्ट का साइज़ है, शेप है, उसमें भी बदलाव ला सकते हैं। इसका एक बेस्ट एग्जांपल आप ऐसे सोच सकते हैं कि हमारे पास कोई बैलून है जिसमें हवा भरी हुई है, हम उसे दोनों हाथों से पुश करें तो क्या होगा, उसकी शेप और साइज़ में डिफरेंसेस दिखाई देंगे। अगर हम बॉल को हिट करते हैं तो वो सीधी लाइन में जाती है, अगर उसके सामने हम कोई रुकावट पैदा कर दें तो उसकी डायरेक्शन बदल सकती है, उसकी स्पीड चेंज हो सकती है। यानी जो Force है उसको हम कई Force के द्वारा हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन में, उसके डायरेक्शन में, उसकी स्पीड में, उसके शेप में और साइज़ में डिफरेंसेस कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं बेटा, डिस्क्राइबिंग ए Force, यानी Force को हम सिंपल भाषा में समझ रहे हैं कि Force एक पुश और पुल की डेफिनेशन है, किसी चीज़ को धक्का देना या खींचना, हम उसे पुश Force कहते हैं। लेकिन Force में हम दो चीज़ और ऐड करते हैं, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। यानी हम जिस डायरेक्शन में Force लगा रहे हैं वहाँ मैग्नीट्यूड कितना है, उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उससे रिलेटेड हम Force को डिफाइन कर सकते हैं। तो a Force can be describing by stating its magnitude and the direction in which it's acts. यानी Force को कैसे डिस्क्राइब किया जा सकता है, उसके मैग्नीट्यूड और उसके डायरेक्शन के आधार पर हम Force को डिस्क्राइब कर सकते हैं। A Force is represented by an arrow. यहाँ पर आपको दो एरो दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने कहा Force को हम दो एरो से डिफाइन कर रहे हैं। The length of the arrow, यानी जो एरो की लेंथ है, एक छोटी है और एक बड़ी है, ये क्या है, Force का मैग्नीट्यूड है। The direction of the arrow show the direction of the Force, और जो डायरेक्शन दिखाई दी गई है वो Force की डायरेक्शन है, यानी जिस डायरेक्शन में हम Force लगा रहे हैं ऑब्जेक्ट उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ रहा है। F1 and F2 represent two forces with F2 is greater than and F1 both acting in the same direction. वही कहते हैं F1 और F2 दो ऑब्जेक्ट हैं जिन पर सेम डायरेक्शन में Force लग रहा है, लेकिन F1 जो है F2 से छोटा है क्योंकि F2 का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है और F1 के कंपैरिजन में। तो अगर हम इस कहा जाए कि इसमें किसका Force किस पे काम ज़्यादा हुआ, तो F2 पर काम ज़्यादा हुआ।
नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं बेटा। यहाँ पर आपको एक कॉन्सेप्ट मैप दिखाई दे रहा है जो कि Force से रिलेटेड है, जिसमें इफ़ेक्ट्स बताए गए हैं, Force बताया गया है और टाइप्स बताए गए हैं। इफ़ेक्ट्स जो कि अभी हमने डिस्कस करे कि शेप बदल देना, साइज़ बदल देना, स्पीड और उसकी डायरेक्शन, उसके रेस्ट से मूविंग और मूविंग से रेस्ट में ला सकता है Force। Force क्या है, पुश और पुल है, रेड कलर में आपको दिख रहा होगा। फिर हम बात करते हैं टाइप्स, यानी Force के जो टाइप्स हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम Force के टाइप्स देखते हैं। एक जगह लिखा है कॉन्टैक्ट, एक जगह लिखा है नॉन कॉन्टैक्ट। तो कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट का मतलब क्या है, आगे बढ़ते हैं स्लाइड में। नंबर वन कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट को आप देखें तो यहाँ पर मस्कुलर और फ्रिक्शन लिखे हुए हैं। मस्कुलर का मतलब होता है कि मसल्स, यानी अपनी पावर, मसल्स की पावर के द्वारा किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज करना, उसे हम मस्कुलर Force कहते हैं। यानी कॉन्टैक्ट Force का मतलब क्या है, जब किसी ऑब्जेक्ट पर Force लगाया जाए, यानी टच के द्वारा, आप किसी ऑब्जेक्ट को टच कर रहे हैं और उस पर Force लगा रहे हैं, उसे हम कॉन्टैक्ट Force कहते हैं। कॉन्टैक्ट Force को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, मस्कुलर में और फ्रिक्शन में। मस्कुलर का मतलब जब शरीर की शक्ति के द्वारा, यानी आपके पावर के द्वारा, मसल्स की पावर के द्वारा ऑब्जेक्ट की पोजीशन में चेंज होता है, उसे हम मस्कुलर Force कहते हैं। फ्रिक्शन, ये आपकी डेली लाइफ में चलने वाला Force है। आप ज़मीन पर चलते हैं, आप चीज़ों को सरकाते हैं, तो यहाँ सब जगह क्या है, फ्रिक्शन है। मान लीजिए आप ज़मीन पर चलते हैं, मान लीजिए क्या चलते ही हैं हम लोग, तो जब चलते हैं तो हम आगे की तरफ अपने जब कदम बढ़ाते हैं तो ज़मीन हमें पीछे की तरफ धकेलती है। यानी जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के टच में हैं, एक आगे की तरफ बढ़ रहा है और एक पीछे की तरफ धकेल रहा है, इस तरह के Force को हम फ्रिक्शन Force कहते हैं। यानी अपोजिट डायरेक्शन में काम होने वाला Force, उसे हम फ्रिक्शन Force कहते हैं। The force responsible for changing the state of motion of object in all these example of force of friction, it is the force of friction between the surface of the ball and the ground that brings moving ball to rest. यानी जो भी ऑब्जेक्ट किसी भी सरफेस से टच में है और एक चीज़ आगे जा रही है और सरफेस उसे पीछे की तरफ धकेलता है, उसे हम फ्रिक्शन Force कहते हैं। वहाँ पर फ्रिक्शन Force काम करता है। यानी हमारा ज़मीन पर चलना फ्रिक्शन है, बॉल का ज़मीन पर चलना फ्रिक्शन है, हम टेबल पर अगर बुक को आगे पुश कर रहे हैं ये भी फ्रिक्शन है। और एक स्टेज ऐसी आती है कि यहाँ पर बॉल या जो आपकी बुक है वो अपने आप रुक जाती है। ठीक है, तो फ्रिक्शन Force कहाँ काम कर रहा है, जहाँ दो सरफेस आपस में टच में हैं, उसे हम फ्रिक्शन Force कहते हैं। मस्कुलर, जहाँ हम शरीर की ताकत के द्वारा किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज कर रहे हैं, उसे हम मस्कुलर Force कह रहे हैं। ये दोनों ही Force किसके टाइप हैं, कॉन्टैक्ट Force के टाइप हैं। अब आगे बढ़ते हैं नॉन कॉन्टैक्ट, यानी राइट हैंड साइड देखें आप।
तो नॉन कॉन्टैक्ट Force क्या है? सीधा सा मतलब जो कि टच में नहीं है, बिना टच के काम करे उसे हम नॉन कॉन्टैक्ट Force कहते हैं। इसे थ्री में डिवाइड किया गया, ग्रेविटेशनल Force, मैग्नेटिक Force और इलेक्ट्रोस्टैटिक Force. यानी ग्रेविटे ग्रेविटेशन को हम हिंदी में गुरुत्वाकर्षण बल भी कहते हैं। मैग्नेटिक को चुंबक से रिलेटेड या चुंबक चुंबक वाला जो Force है। इलेक्ट्रोस्टैटिक यानी जहाँ पर चीज़ें चार्ज हैं और एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं उसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक Force कहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक Force की। आप लोग खेलते हैं, खेलते कैसे हैं? कभी-कभी आप जैसे छोटे-छोटे पेपर के पीसेस होते हैं उन्हें ज़मीन पर डाल देते हैं, फाड़ फाड़ के डालते रहते हैं और अपना कोम या प्लास्टिक का स्केल अपने बालों में रब करते हैं और रब करने के बाद उन पेपर की बाइट्स पर उसे घुमाते हैं तो क्या होता है, वो उसे अट्रैक्ट करता है। यानी कोम को आपने क्या करा, चार्ज किया। चार्ज करने पर क्या हो गया, कोम जब चार्ज हो गया और जो पेपर के बाइट्स थे जो कि चार्ज नहीं थे, आप जब उसके ऊपर उन्हें घुमाते हैं, स्केल को घुमाते हैं तो वो उसे अट्रैक्ट कर लेता है। इस तरह के Force को हम क्या कहते हैं, electrostatic Force. The force exerted by a charge body on another charge और uncharged body is known as the electrostatic Force. यानी जब किसी ऑब्जेक्ट को चार्ज करके किसी दूसरी बॉडी के पास जो कि चार्ज है या हो सकता है चार्ज ना भी हो, उसके ऊपर जब हम उसे ले जाते हैं तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। इस तरह के Force को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक Force कहते हैं। मैग्नेटिक Force, ये तो आप जानते ही हैं कि जो मैग्नेट है वो आयरन की जो चीज़ें हैं उन्हें अट्रैक्ट करती है। यानी मैग्नेट के द्वारा आयरन की चीज़ों को अट्रैक्ट करना क्या है, magnetic Force. A large magnet is being used to pick out scrap of iron from the garbage. It is using force to lift the iron pieces. The force is called magnetic force और मैग्नेटिज्म. यानी आपने देखा भी होगा गार्बेज के हिप में से जो मशीनें होती हैं वो क्या करती हैं, आयरन की जो मटेरियल है, स्क्रैप मटेरियल को निकालने के लिए जो मशीनें हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। तो उसमें मैग्नेट लगा होता है बहुत बड़ा, जिससे कि वो जब उसके ऊपर वो घुमाया जाता है, मूव कराया जाता है, तो जितने भी आयरन के पार्टिकल्स होते हैं वो उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं और वो उस पर चिपक जाते हैं। इस तरह के Force को हम मैग्नेटिक Force कहते हैं और इसे मैग्नेटिज्म कहा जाता है। यानी मैग्नेट के द्वारा आयरन की चीज़ों को अट्रैक्ट करना कैसा Force हो गया, मैग्नेटिक Force हो गया। आपका अब लास्ट आता है ग्रेविटेशनल Force, इंपॉर्टेंट Force जो कि हमारी लाइफ में मौजूद है। ऑब्जेक्ट और things fall towards the earth, it's pull them.
यानी आप कोई चीज़ ऊपर की तरफ फेंकते हैं, ज़मीन से ऊपर की तरफ फेंकते हैं, थोड़ी डिस्टेंस कवर करने के बाद वो अर्थ पर नीचे आ जाती है। This force is called the force of gravity. इसे हम फोर्स ऑफ ग्रेविटी के नाम से जानते हैं और जस्ट ग्रेविटी या हम ग्रेविटी भी कह सकते हैं। This is an attractive force, इसे हम अट्रैक्टिव फोर्स भी कहते हैं। The force of gravity acts on all object. ये जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी है हर एक ऑब्जेक्ट पर काम करता है। The force of gravity acts on all of us all the time without our being aware of it. यानी हम अगर ये कहें कि कुछ चीज़ों जिनके बारे में हम जानते हैं वो तो ठीक है, नहीं जिनके बारे में हम जानते भी नहीं हैं उन सभी पर क्या लग रहा है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी लग रहा है। Water begins to flow towards the ground as soon as we open a tap. जैसे ही हम कोई नल खोलते हैं तो पानी नीचे की तरफ गिरता है, ऊपर की तरफ तो नहीं जाता। पानी किधर आता है, नीचे की तरफ। Water in rivers flow downwards due to the force of gravity. नदियों का जो पानी है वो भी नीचे की तरफ आता है, यानी किसकी वजह से, फोर्स ऑफ ग्रेविटी की वजह से ऐसा होता है। Gravity is not a property of the earth alone, यानी अर्थ की ये एक सिंगल प्रॉपर्टी नहीं है, ये काम कर रही है मिलकर। In fact every object in the universe, यानी यूनिवर्स में जितने भी ऑब्जेक्ट हैं, चाहे वो छोटा है, whether small और large, exert a force on every other object. चाहे वो छोटा है चाहे वो बड़ा है, वो क्या कर रहा है, फोर्स लगा रहा है एक दूसरे पर। इस तरह के फोर्स को हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। यानी कॉन्टैक्ट, नॉन कॉन्टैक्ट टाइप्स कितने हुए फोर्स के, दो टाइप्स हुए, एक कॉन्टैक्ट हुआ, एक नॉन कॉन्टैक्ट हुआ। कॉन्टैक्ट में दो पार्ट हुए, मस्कुलर और फ्रिक्शन। मसल्स का प्रयोग किया गया, शरीर की ताकत का प्रयोग किया गया। फ्रिक्शन, जहां दो ऑब्जेक्ट सरफेस टच में है उसे हम फ्रिक्शन कह रहे हैं। फिर नॉन कॉन्टैक्ट में थ्री हैं, ग्रेविटेशनल, मैग्नेटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक में जहां ऑब्जेक्ट को चार्ज किया जाता है, और मैग्नेटिक जहां मैग्नेट के इस्तेमाल से हम आयरन की चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहे हैं। ग्रेविटेशनल आपकी अर्थ के द्वारा लगाया गया फोर्स प्रत्येक ऑब्जेक्ट पर, उसे हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं।